Bollywood पॉलिटिक्स से थक गई थी priyanka chopra। सालों बाद छलका priyanka chopra का दुख। priyanka chopra ने खोला सालों पुराना बॉलीवुड का राज, बताई सबके सामने खुलेआम बॉलीवुड की सच्चाई। जी हां, दरअसल priyanka chopra जो कि देसी गर्ल रह चुकी हैं, वो अब बॉलीवुड में नहीं हॉलीवुड में ही अक्सर पाई जाती हैं। हॉलीवुड में काम खोजने की तलाश में लगी रहती हैं priyanka chopra और फैंस का अक्सर ऐसा कहना होता है कि वो बॉलीवुड में काम क्यों नहीं करती हैं, जिसका आंसर देते हुए पॉडकास्ट शो में आर्म चेयर पे वो कहती हैं कि मैंने बॉलीवुड इसलिए ही छोड़ा है क्योंकि मुझे वहाँ मनचाहा काम नहीं मिल रहा था। मैं जितना डिज़र्व करती हूँ मुझे वैसा एक्ट और वैसा परफॉर्मेंस करने को नहीं मिल रहा था। बॉलीवुड में एक गंदी पॉलिटिक्स होने लगी है और वो पॉलिटिक्स मुझे समझ में नहीं आती थी। मैं उस पॉलिटिक्स के लायक नहीं थी या काबिल नहीं थी वो पॉलिटिक्स खेलने के लिए, इसलिए मुझे जब भी मिला बॉलीवुड का शो मैं तो कह दी भाड़ में जाओ, मैं तो चली अमेरिका। ये कहते हुए वो नजर आई हैं। इसके अलावा बता दें कि ये सब कहने के बाद kangana ranaut उतर गई हैं priyanka chopra के सपोर्ट में और ट्वीट करके उन्हें सपोर्ट करती हैं। priyanka chopra और kangana ranaut का सीधा टारगेट होते हैं karan johar। priyanka और kangana दोनों ही नेपोटिज्म के बारे में बात करते हुए कहीं ना कहीं karan johar पर सीधा निशाना साधते हुए आए हैं नजर। बता दें कि kangana तो इन बातों में घिरी रहती हैं, लेकिन priyanka chopra की ये बातें अब सोशल मीडिया पर सुर्खियों में छाई हुई है। जहां पे priyanka की ये बातें सुर्खियां बटोर रही हैं, तो वहीं पे सोशल मीडिया पे priyanka chopra का सीटाडेल वेब सीरीज भी खूब छाया हुआ है। यहाँ से भी priyanka धूम मचा रही हैं सोशल मीडिया पे। वैसे हैरानी की बात तो ये है कि देसी क्वीन priyanka chopra को ऐसा लगता है कि बॉलीवुड उनसे किनारा कस रहा था, जबकि ऐतराज, मस्तानी और भी कई मूवीज उन्होंने हिट दी है। फिर भी ना जाने उन्हें ऐसा क्यों लग रहा था कि बॉलीवुड उनसे किनारा कसने लगा था। वेल, priyanka की ये बातें आपको कहाँ तक सही लगी है और कहाँ तक गलत, और kangana का इस तरीके से priyanka के सपोर्ट में उतरना क्या सही है, क्या कुछ है कहना आपका इस पूरी खबर पे कमेंट्स के ज़रिए हमें ज़रूर बताएं। और अगर आप ही हैं priyanka और kangana के फ़ैन तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।